नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. Bihar में जब से महागठबंधन की सरकार बनी है और बीजेपी सत्ता से बाहर हुई है, तब से लगातार Amit Shah bihar के दौरे पर आ रहे हैं। एक तरफ Amit Shah का ये सातवां दौरा होने वाला है bihar का और इस बार वो bihar के मुजफ्फरपुर जिले में आ रहे हैं। गृह मंत्री Amit Shah 5 नवंबर यानी कि कल bihar दौरे पर आ रहे हैं। वे मुजफ्फरपुर के पताही हवाई अड्डा में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। उनका ये कार्यक्रम लोकसभा प्रवास कार्यक्रम के तहत हो रहा है। Amit Shah के आगमन को देखते हुए पार्टी तैयारियों में जुट गई है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय सहित अन्य नेता मुजफ्फरपुर का दौरा कर रहे हैं। गृह मंत्री का 10 महीने में ये पांचवा bihar दौरा है। पार्टी का मानना है कि इस रैली के जरिए गृह मंत्री को bihar को जदयू राजद वाली सरकार से मुक्ति दिलाने के अभियान का आगाज करेंगे। मुजफ्फरपुर और आसपास के लोकसभा के नेता कार्यकर्ता जुटेंगे। मुजफ्फरपुर के बहाने गृह मंत्री आधा दर्जन लोकसभा सीटों पर निशाना साधने की कोशिश करेंगे। इसलिए पार्टी के तमाम प्रकोष्ठों और मोर्चा के नेता, प्रदेश अध्यक्ष, संयोजक और प्रभारी भी रैली सफल करने में जुटे हुए हैं। पार्टी मुजफ्फरपुर जिले की वैशाली लोकसभा सीट से कभी चुनाव नहीं लड़ी, बल्कि गठबंधन सभी दलों के उम्मीदवार चुनाव लड़ते। Amit Shah की रैली में इसको लेकर बड़ी घोषणा के कयास भी लगाए जा रहे हैं। रैली स्थल पताही हवाई अड्डा वैशाली लोकसभा में पड़ता है। 25 फरवरी को पश्चिमी चंपारण के लोरिया में जनसभा उन्होंने की थी। 2 अप्रैल को नवादा में Amit Shah ने जनसभा को संबोधित की। उन्नीस जून को उन उनतीस जून को मुंगेर लोकसभा के लखीसराय में जनसभा को संबोधित की। 16 सितंबर को झंझारपुर की जनसभा संबोधित की। 5 नवंबर को मुजफ्फरपुर में अब Amit Shah जनसभा को संबोधित करेंगे। वैसे तो पार्टी सभी 40 लोकसभा सीटों पर रणनीति बनाने के लिए काम कर रही है, लेकिन 10 सीट ऐसी है जो चिन्हित किए जाएंगे। अब तक चुनाव नहीं लड़ा है। इन सीटों पर अब तक भाजपा का कोई सहयोगी दल ही चुनाव लड़ते रहा है। ऐसे सीट पर किशनगंज, नवादा, गया, झंझारपुर, कटिहार, मुंगेर, पूर्णिया, सुपौल, वैशाली, वाल्मीकि नगर शामिल है। इन सीटों पर गृह मंत्री के अलावा भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी रैली हो रही है। प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी का दावा है कि गृह मंत्री के इस तरह के दौरे से मुजफ्फरपुर के सभी 11 विधानसभा, मुजफ्फरपुर और वैशाली लोकसभा के कमल खिलेगा। 2024 और 40 लोकसभा सीट 2025 में दो तिहाई बहुमत से bihar में एनडीए की सरकार बनेगी और भाजपा का यही लक्ष्य है। एक तरफ जहां कल 5 नवंबर को Amit Shah का मुजफ्फरपुर में भव्य रैली होने जा रहा है और ये 10 महीने में पांचवा रैली है, जनसभा को संबोधित जो है वो Amit Shah करने वाले हैं। और ये सारा 2024 के चुनाव को लेकर है, क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव आने को लेकर लगातार पार्टियां जो है अपने स्तर से तैयारियों में जुट गई है। और जब से bihar में बीजेपी सत्ता से बाहर हुई है, तब से बीजेपी हर हाल में bihar की सत्ता को एक बार फिर से वापस पाना चाहती है और इसके प्रयास में वो लगी हुई है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे news4nation.